और द्रमा आर्विंग के जिवाल पत्रकार परिश संबूदी रहाचे सिदा देशू की बात कर रहे हैं और ये दोनों पार्टियां मिलके खुब जबर्दस तरीके से हमारा विरोध कर रही है और अब देखना आने वाले दिनों में ये लोग खुब बड़े बड़े अपने राश्ट्रिय स्थर पे खुब बड़े बड़े नेता उतारेंगे सारे आके मिर को गा रात में एक सार्मी वाले प्रदर्शन कर रहे हैं फॉरेस्ट गार्ड प्रदर्शन कर रहे हैं वी वीडियो देखा जिसमें खाकी वर्दी वाले खाकी वर्दी वालों के खिलाफ लड़ रहे हैं ये अच्छी बात नहीं है फॉरेस्ट गार्ड प्रदर्शन कर रहे हैं नै Teachers प्रदर्शन कर रहा हैं, किसान प्रदर्शन कर रहा हैं, ऐसे लगता है जैसे सारा गुजरात सडकों के उपर है, इन सभी साथियों से, इन सभी दोस्तों से, भाईयों बहनों से, मैं निवेदन करना चाहता हूं, को आशवासन देना चाहता हूं, आपके जितने भी मैं उन सारे ब्यूरोक्रेट्स को कहना चाहता हूँ कि उन्होंने कभी भी इनके मुद्दे नहीं उठाए उन्होंने कभी भी गुजरात में जो इतना भ्रष्टाचार हो रहा है उसका मुद्दा नहीं उठाए जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं कभी भी उनके मुद्दे नहीं उठाए। नहीं कोई दबाने की किसी कोई कोई कोशिश नहीं की जारी और जो भी हुआ वो बहुत दुखदाई है बहुत पेंफुल है और जो दोशी है उनको गिरफतार कर लिया गया है उन्होंने सक्से सक्स हज़ा दिलवाई जाएगी मैं आपको एशूर करता हूँ सभी लोग सियासत करते हैं पर ऐसे मुद्धों पे सियासत नहीं होनी चाहिए अगर किसी ने भी गड़बड की उसको सजा दीजिए मेरे को बीजेपी के उपर बहुत दया आती है उनसे निकम्मी पार्टी मैंने अपनी जिंदिगी में नहीं देखी सीबी आई उनके पास है एडी उनके पास है इंकम टैक्स उनके पास है पुलिस उनके पास है उसके बावजूद वो रोज प्रेस कॉनफरेंस करके कुछ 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 इसने ये कर दिया उसने वो कर दिया उसने जिंदिगी में कभी केंदर में हमारी सरकार बनी तो हम दोशियों को जेल भेजेंगे, प्रेस कॉनफरेंस नहीं करेंगे, इसके ये मतलब है कि उनसे काम नहीं हो रहा, उनसे काम नहीं हो रहा, नौटंकी कर रहे हैं, सुबह से शाम तक बैठके नौटंकी करते हैं, अरे किसी ने गलत काम किया पकड़ के जेल भेजो, दोशियों को तो हमारे उपर इन्हों ने 179 केस किये 169 केसे इन्हों ने हमारे उपर किये 135 में बरी हो गए 34 पेंडिंग है अब किसी और को भी नमश्कार सुर दो चीजे आपके दो प्रशनेया लग अलग वडूदरा पे मैं एरपोर्ट पे उतरा और वहां पे 30-40 लोग थे उन 30-40 लोगों ने मेरे सामने नारे लगाए मोधी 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 अभी गुजरात के अंदर माहौल ऐसा बन गया है कि भारदी जनता पार्टी को बहुत जबरदस्त तकलीफ होने वाली है कहते थे कि इनकी 66 सीट ऐसी है अर्बन एरियाज में जहां बीजे पी कभी नहीं हरी है ऐसा कहा जाता था इस बार उन 66 सीट पे भी आप देखना काफी तकलीफ इनको उने वाली है वो सारी सीट नहीं जीत रहे वो लोग तो जाहिर तोर पे ये लोग मेरे खिलाफ नारे तो लगवाएंगे घर थोड़ी बैठेंगे 30-40 आदमी भेजके नारे लगवा के कहते हैं कि दूसरी चीज एक बड़ी इंट्रेस्टिंग है जब भी राहूल गांदी जी गुजरात आये इन्होंने उनके सामने नारे नहीं लगाए है बीजेपी वाले भी कॉंग्रेस वाले भी केजरी वाल के खिलाफ दोनों मिलके नारे लगाते है दोनों ही कट्टे हो गए दोनों मुझे गाली देते हैं दोनों मेरे पीछे पड़े हो आपका दूसरा प्रश्न है ये लोग कहते हैं कि गुजरात के लोगों को फ्री नहीं मिलना चाहिए ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनकों ये लग रहा है कि ये जो सारा लूट के पैसा स्विस बैंकों में ले जाते हैं ये सारा लूट के पैसा अपने घर भरते हैं अगर इमांदार राजनीती हो गई अगर जनता को फ्री सुविधाई मिलने लग गई तो इनके लूटने के लिए पैसा नहीं बचेगा अभी तक इस देश में लूट की राजनीती चल रही थी जितनी सरकारे थी जितने नेता थे यह मौसली जो हैं वो लूट सरकारों को लूटते थे ये लोग और साहरा पैसा स्विस बेंकों में ले जाते थे साहरा लूट लेंग पहली बार इस देश के अंदर पहली बार आम अदमी पार्टी ने इमांदार राजनीती की शुरुआत की है हम इमानदारी से काम करते हैं पैसा बचाते हैं ब्रश्टाचार रोकते हैं रिश्वत नहीं लेते उसे सरकार में खूब पैसा बचता है उसे हम जनता को फ्री बिजली देते हैं फ्री शिक्षा देते हैं फ्री अस्पताल देते हैं की दवाईयां देते हैं अब ये लोग इसका विरोध इसलिए कर रहे हैं कि अगर इनको फ्री देना पड़ गया तो इनका नूटने का पैसा हो जाएगा तो एक चीज गाठ बांद लो जो आदमी कहे कि फ्री सुविधाएं नहीं मिलनी चाहिए समझ लेना उस आदमी की नियत में कोट है